नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Madhya Pradesh Jail Prahari के एग्ज़ाम की 2020 के लिए। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की रीढ़ होती है उससे संबंधित पिछले वर्षों के प्रश्न। पिछले वर्षों के प्रश्नों से हमें यह जानकारी मिलती है कि उस संबंधित एग्ज़ाम में किस प्रकार के प्रश्नों का ट्रेंड रहा है, कौन से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। आज हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यहाँ चर्चा करेंगे जो वर्ष 2018 में जेल प्रहरी के एग्ज़ाम में पूछे गए। हम पहले प्रश्न पर नज़र डालें। पहला प्रश्न है, the Disaster Management Institute DMI was set up in the year by the government of Madhya Pradesh. मतलब मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट आपदा प्रबंधन संस्थान किस वर्ष स्थापित किया गया? इसकी हमें जानकारी मिलती है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ सतासी, दूसरा उन्नीस सौ बहत्तर, तीसरा उन्नीस सौ छप्पन और चौथा उन्नीस सौ बयासी। बहुत सारे लोगों का इस प्रश्न का जवाब पता होगा, जितने भी लोग पहले से कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। फिर भी इस प्रश्न के जवाब पे हम चर्चा करें। उन्नीस सौ सतासी में डीएमआई की स्थापना करी गई और इससे संबंधित जो एक्ट है वह लाया गया दो हज़ार पाँच में। तो याद रखेंगे, यह एक छोटी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी। चलिए अगले प्रश्न पर बात करें हम। प्रश्न है, name the city in Madhya Pradesh where the Dhrupad Samaroh is held annually. Dhrupad Samaroh एक ऐसा समारोह है जो कि प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है और इस समारोह में जो गुरु शिष्य परंपरा है और ध्रुपद राग है, इससे संबंधित कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। ध्रुपद राग में जो पारंगत संगीतकार होते हैं उनको इस समारोह में सम्मानित किया जाता है और यह गुरु और शिष्य के बीच की जो कड़ी है, जो रिश्ता है, उसको निखारने, उसके बीच प्रेम को मेंटेन करने के लिए इस समारोह का आयोजन किया जाता है। हम ध्रुपद समारोह के ऑप्शंस देखेंगे। पहला है उज्जैन, दूसरा भोपाल, तीसरा जबलपुर, चौथा है इंदौर। बिल्कुल सही जवाब बहुत सारे लोगों को एक बार फिर पता होगा और बहुत ही आसान प्रश्न था जिसका उत्तर था भोपाल। अगले प्रश्न पे आएंगे हम। प्रश्न नंबर तीन जो कि जीके से संबंधित एक प्रश्न है, जनरल नॉलेज का एक प्रश्न है। प्रश्न है, name the UNESCO world heritage site built to commemorate the golden jubilee of Queen Victoria. मतलब क्वीन विक्टोरिया, रानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती को याद करने के लिए किस यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट को बनाया गया या किस वर्ल्ड हेरिटेज साइट का नाम रानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती से संबंधित लिया जाता है। बिल्कुल, यह जो साइट है इसको पहले रानी विक्टोरिया के नाम से ही जाना जाता था। हम ऑप्शंस पर नज़र डालते हैं। पहला गेटवे ऑफ इंडिया, दूसरा विक्टोरिया मेमोरियल, तीसरा इंडिया गेट, चौथा छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल इसका राइट आंसर है और पहले छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल को छत्रपति टर्मिनल के रूप में जाना जाता था। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सतासी में, जब क्वीन विक्टोरिया के नाम से यहाँ पर एक गेट बनाया गया था जिसको विक्टोरिया टर्मिनल के रूप में जाना जाता था। बाद में उन्नीस सौ छियानवे में इसको एम्परर छत्रपति शिवाजी के नाम से छत्रपति शिवाजी टर्मिनल रख दिया गया है इसका नाम, लेकिन इनको और सम्मानित रूप से उच्चारण करने के लिए इसका नाम रख दिया गया दो हज़ार सत्रह में छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस।
चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा करेंगे। यह है मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाला है। Name the first wild life reserve in India to get an official mascot. मतलब पूरे भारत का प्रश्न है ये, मुख्य रूप से जुड़ा जरूर है मध्य प्रदेश से है, क्योंकि मध्य प्रदेश के ऑप्शंस में से इसका राइट ऑप्शन चुना जाएगा। रणथंभौर नेशनल पार्क, अगला है कॉर्बेट नेशनल पार्क, मतलब भारत का पहला national park, Kanha tiger reserve, और अगला है सरिका नेशनल पार्क। तो इन चारों में से राइट आंसर है Kanha tiger reserve. Kanha tiger reserve, Kanha tiger reserve को उसका पहला मैस्कॉट मिलता है। कान्हा टाइगर रिजर्व जो कि मध्य प्रदेश में स्थापित है, यहाँ पर बारहसिंघा जो जीव है या जो प्राणी है उसका संरक्षण किया जाता है और भूर सिंह नाम का एक मैस्कॉट बनाया गया। जो ये मैस्कॉट है इसके कार्टूनिस्ट का नाम रहे तो इनका नाम है रोहन चक्रवर्ती, जो वाइल्ड लाइफ के ऊपर काफ़ी काम करते हैं। बहुत सारे एनिमेटेड कार्टून्स ये वाइल्ड लाइफ के लिए बनाते हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे, प्रश्न है पांचवा। पांचवा प्रश्न है name the scheme launched in 2018 by Madhya Pradesh government to subsidise power of labour and poor families. मतलब जो गरीब तबके के लोग हैं उनको शक्ति प्रदान करना, उस, उनको पावर प्रदान करना और पुअर फैमिलीज़ के लोगों को मेन धारा में लाने का प्रयास करना। मुख्यमंत्री खेत तीर्थ योजना, दूसरा ऑप्शन है संबल योजना, तीसरा ऑप्शन है कृषि ऋण संवर्धन योजना और चौथा है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इसका सही जवाब है संबल योजना। संबल योजना के बारे में थोड़े से महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम एक बार विचार करेंगे। छात्रों को शिक्षा प्रोत्साहन के रूप में तीस हजार रुपये की मदद दी जाएगी, संबल योजना के तहत आता है। कार्ड होल्डर के पास दुर्घटना बीमा दिया जाएगा। दुर्घटना में मौत होने पर चार लाख रुपए परिजनों को प्रदान किए जाएंगे और अगर अपंगता जो कि स्थायी अपंगता आती है तो दो लाख रुपए और अस्थायी अपंगता पर एक लाख रुपए की सहायता राशि परिजनों को प्रदान की जाएगी। सरल बिजली बिल योजना लाई जाएगी, जिसमें हमने देखा कि 100 यूनिट तक जो घरेलू बिजली है उसमें 100 रुपये तक का ही बिल आता है और जितना भी बचा हुआ बिल है वह मध्य प्रदेश शासन द्वारा वहन किया जाता है। चिकित्सीय प्रसूति सहायता योजना, मतलब जो माताएं हैं उनको प्रसूति के दौरान उनको चिकित्सीय सहायता प्रदान की जाएगी। रोजगार नौमुखी प्रशिक्षण योजना का लाभ, मतलब जितने भी लोग रोजगार के लिए उन्मुख हैं, रोजगार प्राप्त करना चाहते हैं, उनको रोजगार से संबंधित प्रशिक्षण भी इसमें प्रदान किया जाएगा। बिजली बिल की माफ़ी, एक बार किसानों का बिजली बिल माफ़ किया गया, 2018-19 की बात है कि जिनका 2 लाख रुपए तक का बिजली बिल था उसको माफ़ किया गया था। खेती के लिए बेहतर उपकरण मुहैया कराना ताकि किसानों के लिए खेती का जो रास्ता है वह सुगम और सुव्यवस्थित हो सके। गर्भवती महिलाओं को आर्थिक सहयोग उस समय शिशु के जन्म के समय चार हज़ार रुपये और शिशु जन्म पश्चात बारह हज़ार रुपये उनके भरण पोषण के लिए प्रदान किए जाएंगे।
छठवां प्रश्न है जो कि इतिहास से संबंधित है। प्रश्न है कि 1931 में जो resolution on fundamental rights and economic programme जो कि अडॉप्ट किया गया, वह कांग्रेस के किस सेशन में अडॉप्ट किया गया? इसके ऑप्शंस हैं कलकत्ता, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है कराची और चौथा है वर्धा। इसका राइट आंसर है कराची। कराची से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इसी दौरान 1931 में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है। इसके पहले ही नमक सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा किया जाता है। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी चलाया था और एक और मूवमेंट जो गांधी जी के द्वारा चलाया गया उसका नाम है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, मतलब कि हम आपके साथ आपका सहयोग नहीं करेंगे, और यहीं सिर्फ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट मतलब हम आपकी आज्ञा का अवमानना करेंगे, आज्ञा का उल्लंघन करेंगे। तो ये तमाम मूवमेंट गांधी जी के द्वारा चलाए गए। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को अगर हम याद रखें तो 1920 से 1922 के दौरान चलाया गया। वहीं सिर्फ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो 1930 के दौरान चलाया गया। इसी दौरान महात्मा गांधी के द्वारा दांडी यात्रा करी गई। दांडी यात्रा का मुख्य उद्देश्य था नमक कर का उल्लंघन करना, और यहाँ पर उन्होंने दांडी नामक स्थान पर पहुंचकर नमक कर का उल्लंघन किया था, नमक अपने हाथों से बनाकर। इसी दौरान यह जो योजना है, मतलब जो कराची सेशन हुआ था, यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। बोलने की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, विधानसभा की स्वतंत्रता, संघ की स्वतंत्रता के मूल नागरिक अधिकारों पर चर्चा की गई। कानून के समक्ष समानता के बारे में चर्चा की गई। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजीज के आधार पर चुनाव, मतलब जितने भी लोग हैं सभी को चुनाव में वोट डालने का मौका मिले, इसका प्रस्ताव इस जो भी मीटिंग थी इसमें रखा गया। निःशुल्क और अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा, मतलब लोगों को शिक्षित बनाने के लिए प्राथमिक स्तर पर निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की बात यहाँ रखी गई। किराए और करों में पर्याप्त कमी, जो भी अत्यधिक किराया या कर सरकार द्वारा वसूला जा रहा था उस समय ब्रिटिश सरकार द्वारा, उस पर भी कमी लाने का प्रयास किया गया। श्रमिकों के लिए बेहतर स्थितियां, जिसमें मजदूरी करना, काम के लिए सीमित घंटे शामिल करना, मतलब जो बंधुआ मजदूरी जैसी परिस्थितियां उस समय व्याप्त थीं उनको कम करने का प्रयास किया गया। महिलाओं और किसानों की सुरक्षा, प्रमुख उद्योगों, खानों और परिवहन का सरकारी स्वामित्व या नियंत्रण। इनने चाहा कि जितने भी प्रमुख उद्योग हैं किसी भी प्रकार का जमींदारीकरण ना हो, किसी भी प्रकार की मनमानी ना हो, लोगों को उसका, उनके स्वामित्व का जो हिस्सा है वह मिलता रहे। और अल्पसंख्यकों का संरक्षण, जो भी अल्पसंख्यक हैं उनके संरक्षण की भी बात यहाँ करी गई। इसी दौरान भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की फांसी की बात भी उठी, लेकिन गांधी जी किन्हीं कारणों से इनकी फांसी नहीं टलवा पाए। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इनने कांग्रेस और भारत का प्रतिनिधित्व किया और गांधी इरविन पैक्ट भी 1931 में हुआ। इस दौरान लोग गांधी जी से नाखुश थे क्योंकि वह भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की फांसी नहीं टलवा पाए थे। तो कई बार गांधी जी को इस दौरान का, काले झंडे भी दिखाए गए, लेकिन अंततः 1931 में जो यह कराची सेशन हुआ था उसमें यह जो महत्वपूर्ण बातें थीं जो कि मौलिक अधिकार से संबंधित थीं, इन पर चर्चा की गई।
क्वेश्चन नंबर सात जो कि करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ है, 2018 करंट अफेयर्स है, लेकिन कहीं ना कहीं वर्तमान तक भी इसका महत्व है। प्रश्न है कि कालिदास समारोह, प्रश्न यह भी है कि कालिदास समारोह कहाँ आयोजित होता है, लेकिन यहाँ पूछा गया है कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा 2018 में कालिदास समारोह में किसको सम्मानित किया गया। तो ऑप्शंस में जाते हैं हम, मैशनाम कुमुदकर सिंह, उसके बाद अंजलि ईला मेनन, प्रभाकर केलकर और हरिश्चंद्र भुयन बोवियान। तो राइट आंसर है इसका अंजलि ईला मेनन, जो कि एक बहुत बड़ी चित्रकार हैं। इनको इनकी खास चित्रकारी के लिए कालिदास सम्मान से सम्मानित किया गया। कालिदास सम्मान महाकाल की नगरी उज्जैन में आयोजित किया जाता है। चलिए आगे हम बात करें, जीके का प्रश्न है आठवां प्रश्न, जिसमें पूछा गया है कि the Lotus Temple in New Delhi is place of worship for which faith. Lotus Temple जो कि न्यू दिल्ली में है, यह किस फेथ के लिए प्लेस ऑफ वर्शिप है? तो ऑप्शंस पे हम चर्चा करें तो जोरास्ट्रियन, बहाई, जॉर्डिज्म और जैनिज्म, ये चार धर्म हैं या चार संप्रदाय हैं, जिनमें से किसका यह जो लोटस टेम्पल है जो कि न्यू दिल्ली में स्थापित है, किनके लिए इसकी स्थापना करी गई? तो इसका राइट आंसर है कि बहाई धर्म से संबंधित लोटस टेम्पल न्यू दिल्ली में स्थापित है। मध्य प्रदेश या किसी भी एग्जाम के लिए नहीं, यह पूरे भारत के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह इंडियन जीके का प्रश्न है। बिल्कुल याद रखेंगे कि बहाई धर्म से संबंधित है लोटस टेम्पल जो कि न्यू दिल्ली में स्थापित है। नौवां प्रश्न है कि 2017 में world oldest algae fossil was discovered in which part of Madhya Pradesh. 2017 में दुनिया का सबसे पुराना एल्गी फॉसिल खोजा गया था जो कि मध्य प्रदेश के ही किसी हिस्से से खोजा गया। तो 2017 में यह करंट अफेयर्स का टॉपिक था, लेकिन महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि आज तक का वर्ल्ड का सबसे पुराना एल्गी फॉसिल है ये, और इसके बाद अभी इससे नया कोई फॉसिल इस प्रकार की किसी न्यूज़ में नहीं पाया गया है। ऑप्शंस में हम बात जाएंगे चित्रकूट में, पन्ना में, टीकमगढ़ में या फिर शहडोल में। इसका राइट आंसर है चित्रकूट। माना जाता है कि यह जो एल्गी फॉसिल है ये लगभग 1.6 बिलियन साल पुराना है और यहाँ पर रेड एल्गी के पाए जाने की बात कही गई है। यह अर्थ का सबसे पुराना एल्गी फॉसिल है और याद रखेंगे कि रेड एल्गी से संबंधित है। दसवें प्रश्न पर हम चर्चा करेंगे। प्रश्न है who is the chairman of Madhya Pradesh state general body of Rajya Anand Sansthan. Rajya Anand Sansthan के चेयरमैन किसे माना जाता है? तो chief minister of the state, जिस भी स्टेट के चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री, chief secretary of the state, governor of the state और प्रेसिडेंट ऑफ द स्टेट. तो राइट आंसर है चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री जो स्टेट के हैं वह राज्य आनंद संस्थान के प्रमुख होते हैं। राज्य आनंद संस्थान के बारे में जानें, मध्य प्रदेश पे अगर नजर डालें हैं तो राज्य सरकार द्वारा आनंद संस्थान का गठन अगस्त 2016 में किया गया था, आनंद विभाग के अंतर्गत किया गया था।
वर्तमान में राज्य आनंद संस्थान मध्य प्रदेश शासन के अध्यात्म विभाग के अंतर्गत आता है। यह करंट का ही प्रश्न है क्योंकि फिलहाल ही इसको अध्यात्म विभाग के अंतर्गत रखा गया है पिछले ही साल। चलिए, तो ये था इस सेशन के लिए हमारे प्रश्नों का सिलसिला। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपको ये प्रश्न अच्छे लगे हैं तो कृपया इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि हम इस प्रकार के और भी प्रश्न आपके साथ ला सकें और आपका अभ्यास बहुत ही अच्छा हो सके। धन्यवाद। देखते रहिए knowledge Brook और बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much.